इस वक्त जो है हम लोग साउथ ANDAMAN अध्यक्षा प्रमीला कुमारी जी के दफ्तर में मौजूद है। ये उनका दफ्तर है और हमारे नमस्कार, NEWS AAP TAK में आपका स्वागत है। मैं जे बॉबी, हमारे साथ में मौजूद है। अभी इस वक्त जो है हम लोग साउथ ANDAMAN अध्यक्षा प्रमीला कुमारी जी के दफ्तर में मौजूद है। ये उनका दफ्तर है और हमारे साथ में प्रमीला जी भी मौजूद है और साथ ही साथ अधिकारी जी, प्रकाश अधिकारी जी, जो कि गुप्तापाड़ा जिला परिषद मेंबर है, वो भी हमारे साथ में मौजूद है। आज आपको बताना चाहेंगे, आज एक ऐसा जो ANDAMAN निकोबार में आज तक नहीं हुआ, जहाँ तक हमें जितना खबर है, पहली बार जो है हमने ये देखा कि चीफ सेक्रेटरी साहब ANDAMAN निकोबार के मुख्य सचिव है जितेंद्र नारायण जी, आज गुप्तापाड़ा पंचायत में अचानक साढ़े चार बजे पहुंचे और इन्हें भी बुलाया। साथ में अध्यक्षा मैडम भी थी और जिला परिषद मेंबर भी थे वहाँ के। ये अच्छा, चीफ सेक्रेटरी साहब सिर्फ अकेले नहीं थे, पूरे प्रशासन, ये कह सकते हैं कि हम प्रशासन आपके द्वार सीधे पंचायत में लोगों के हर एक प्रॉब्लम्स को जानने के लिए जो भी प्रतिनिधि जीत के आए हैं, अभी अध्यक्षा थे, साथ में जिला परिषद मेंबर थे, बार बार हम लोग इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जो जीते हैं, अ-, अभी कुछ दिन पहले ही इनका चुनाव हुआ था, शपथ लिए, उसके बाद ही प्रशासन अब एक्टिव हो चुका है, लोगों के बीच जाने लगा है। जितने भी, अ, ये, अ, इनके द्वारा प्रोजेक्ट्स रखे थे, जितने भी डिमांड रखे थे, उसको लेकर सीधे लोगों के बीच, लोगों के गांव, ग-, गांव में जाकर उनका हर एक प्रोजेक्ट्स को जाना और एक जगह देके और प्रोजेक्ट्स में क्या, अ, करना है उसके बारे में वहीं पे जितने भी ऑफिसर्स थे बता रहा था कि करीबन चा-, चालीस के आसपास, अ, पूरे ऑफिसर्स, बस भी थे, गाड़ियां भी क-, सारे थे। साढ़े चार बजे के आसपास आपका गुप्तापाड़ा पहुंचे। तो वैसे में वहाँ पे क्या-क्या हुआ, क्या क्या बातें हुई, अ, चीफ सेक्रेटरी साहब ने क्या क्या डिमांड्स, इन, इनका डिमांड्स को कितने पूरे किए, उसके बारे में बात करते हैं अध्यक्षा मैडम से। पहले, सबसे पहले हम लोग अध्यक्षा मैडम से बात करते हैं। मैडम ये बताइए, शायद हमारे भी, हमारे नॉलेज में तो ये हमने पहली बार सुना है कि मुख्य सचिव ANDAMAN निकोबार के सुबह साढ़े चार बजे किसी गांव में पहुंचता है, साथ में पीआरए मेंबर्स भी रहते हैं, अध्यक्षा, वहाँ के जिला परिषद मेंबर, बाकी प्रधान स-, अ, ज-, समिति मेंबर सब भी रहते हैं। तो वैसे में ये पहल से कितना खुश है?
मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि हमने सर से जब फर्स्ट मिलने गए थे तब सर हमसे पूछे थे क्या है आपका सोच कैसा है, क्या करना है ANDAMAN। तो मैं अपना सोच रखी थी कि मुझे ANDAMAN को बहुत डेवलप करना है, तो उनको बहुत खुशी लगा। तो क्या-क्या करना चाहते आप? मैं अभी सिर्फ चौलदारी गुप्तापाड़ा वो इस पंचायत में ही रहती हूँ और वहीं मेरा आना जाना भी रहता था। तो कुछ कुछ चीज़ हमारे जिला परिषद मेंबर मेरे को बोले कि मैडम ऐसा ऐसा है, हम लोग थोड़ा से चर्चा जाने से पहले चर्चा करे थे हम दोनों ने, तो हमने वो सारे डिमांड्स रखे, जैसा ज़्यादा से ज़्यादा जो टूरिस्ट के प्लेस के बारे में बात था और रास्ता, उसके साथ विवेकानंद स्कूल और जो सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए दुकान और पंचायत भवन और स्टेडियम, इसके काफ़ी सारे मुद्दे रखे और सर सुनकर खुशी हुए। और सुबह सुबह ऐसा आया, मैंने अपने लाइफ में आज तक नहीं देखा कि पूरा प्रशासन हमारे गांव में थे।
कुछ ही दिन पहले आपने उनसे मुलाकात की थी, उसके बाद भी आप हमारे चैनल के माध्यम से भी आप कहा था कि हर गांव में चीफ सेक्रेटरी सर प्रशासन के साथ में पहुंचेंगे। वैसे में आए तो आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में?
मुझे बहुत खुशी लगे, मैं उन्हें धन्यवाद देती हूँ कि उन्होंने आया और हर जगह उन्होंने रुक रुक के हमारे प्रॉब्लम्स को देखे और अच्छा से उसको बोले कि हम ये करते हैं, और वो बोले आगे भी हम लोग ऐसी हर गांव में जाएंगे, देखेंगे वहाँ का, और जो जो कमियाँ थे वहीं अफसरों को बुलाया और वहीं वो डिस्कशन भी करे। ये मुझे बहुत अच्छा लगा। ये नहीं कि नोट करके गए या ऐसा नहीं, हर जो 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 जैसा पीडब्ल्यू है तो उनके जेई को बुलाए, उनसे जो जॉइंट है सारे जन को बुलाए, ऐसे फॉरेस्ट के सारे जन को, मतलब हम हमको लगा कि यहाँ का पूरा ANDAMAN का ऑफिस हमारे गांव में है।
जैसे ये कह सकते हैं कि प्रशासन आपके द्वार, आपके घर के सामने, आपके रोड पे देखने को मिला।
सामने जी, बहुत अच्छा लगा। और ऐसा अगर चलेगा, मैं सोचती हूँ कि हमारा ANDAMAN का तरक्की बहुत जल्दी आगे जाएंगे। और इसमें हमारा जिला परिषद मेंबर प्रकाश जी का भी बहुत बड़ा सहयोग है कि उन्होंने इसको इतने रात में हमें इतने कम समय में वो बोले थे हम करेंगे, आपके गांव आएंगे नौ या आठ तारीख को, तो बोले थे, लेकिन हमें नहीं पता था कि वो सही में आ रहे हैं। तो बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा। और वो उस उन्होंने हर जगह रुक रुक के एक एक चीज़ को देखा, उसको आ, समझा और उससे जो संबंधित जो अधिकारी गण है उनको बुलाया गया और बहुत अच्छे से करा। मुझे बहुत अच्छा लगा। और मैं
अध्यक्ष मैडम ये भी साथ ही ये भी पूछना चाहेंगे, जैसे कि लोगों से भी मिले, बोले घर भी गए हैं, लोगों के घर में गए, आप लोग के बीच में बैठे, उसमें क्या कहना चाहेंगे, क्या बातें हुई?
जी। जे उन हर जो उनको पेंशन देता उसके बारे में पूछा गया कि आप इतना लोगों को पेंशन मिलता है या आपको मिल रहा है कि नहीं है। फिर वैसे स्कूल का ड्रेसेस में जो फंड पैसे दे रहे हैं वो मिल रहा है कि नहीं। हर एक चीज़ जो जो फंड्स उनको अवेलेबल है उसके एक एक डिटेल्स को पूछा गया। और सबसे माँ दीदी ऐसे बात करें, उनको भी लगा नहीं कि अपनापन करके उनके से हर मुसीबत क्या है, आपको क्या तकलीफ़ है, कहाँ पे तकलीफ़ है।
अपनापन लगे।
फिर वो बोल रहे थे गाय वगैरह खुला है तो फिर उनको वेटनरी उनको बुलाए, बोले आप इसको सब क्या करेंगे, इनके लिए सॉल्व किया। मैं और मुझसे बोला कि मैं उस तरह जंगल जंगल अच्छा नहीं लग रहा है, ये रास्ता पूरा फूल पेड़ लगाना है। डीसी जी सर से बोले, डीसी सर बोले ठीक है हम लोग फूल का ये करके देंगे। तो वो बोल रहे हैं जहाँ जहाँ जाए सुंदरता और पेड़ जो मेरे को बोले कि मैडम आप जो कटाल आम जैसा पेड़ है उसको भी लगवाइए और फूल पेड़, ये आपके ऊपर ज़िम्मेदारी है कि आप चाहते हो कि आपका अंडमान सुंदर हो तो ये भी करें। और जो भी कचरा है, जो गंदा जो भी उनको दिखा, बोले इमीडिएटली साफ़ होना चाहिए, जैसा शहर सुंदर है वैसा गांव भी सुंदर होना चाहिए।
मैडम, ये जो पहल है, इससे आप आखिरी में क्या कहना चाहेंगे प्रशासन को और चीफ सेक्रेटरी सर को क्या कहना चाहेंगे आपके द्वारा?
धन्यवाद कहना चाहूँगी और साथ ये कहना चाहूँगी हर गांव में जाए और ऐसे ही प्रोग्राम्स करें जिससे कि गांव वाला भी समझे, जो इतना दिन से वो सोच रहे हैं कि हमारा कुछ नहीं होने का, हमारा गांव अंडमान में कुछ नहीं होने का, कम से कम उनको ये आश्वासन तो मिले कि होगा, आगे काम करेंगे।
अभी हमारे साथ में प्रकाश अधिकारी जी है, उनसे भी जानते हैं क्योंकि ये भी उनके साथ में थे, अध्यक्षा मैडम के साथ में, तो वैसे में इनसे जानते हैं कि इनका क्या कहना है। जैसे कि आपने दो बार शायद चीफ सेक्रेटरी सर से जाके मिले थे, उसके बाद में आप कई सारे अपने गांव के प्रोजेक्ट्स के बारे में उनके साथ में डिस्कस किए थे, बता रहे थे। तो आज ये जो पहल है, जो प्रशासन आपके द्वारा पूरे प्रशासन एक आपके घर पे आना और आपके गांव पे लोगों के बीच में आना, ये बहुत बड़ी बात है। वैसे में आपको क्या कहना है?
सबसे पहले तो आपके चैनल के माध्यम से मैं पूरे द्वीप वासियों को ये एश्योरेंस दिलाना चाहता हूँ कि ऐसे ऐसे एक माहौल, ऐसे एक एटमॉस्फेयर जो हमने आज सुबह देखे, मेरे पॉलिटिकल कैरियर में करीबन तीस साल हो चुके हैं, मैं कभी ऐसा माहौल नहीं देखा जहां प्रशासन के हर एक एचओडीज, हर एक आईएएस ऑफिसर, सेक्रेटरीज,
कितने आईएएस थे होंगे सर?
करीबन मेरे ख्याल से तीस से भी चालीस से ज़्यादा ऑफिसर्स थे, तीस से ज़्यादा आईएएस थे, और ऐसा एक एटमॉस्फेयर शायद अंडमान के हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम हुआ होगा। ये एक सपना लोग दो साल से जो इंतज़ार कर रहे थे पंचायत के पीआरआईस के चुनाव होने का, और पीआरआई चुनाव, पंचायत के चुनाव होने से प्रशासन भी चाहती है, सर भी चाहते थे कि चुनाव हो जाए, और सर भी पीआरआईस के साथ मिलकर गांव का, पूरे द्वीपों का डेवलपमेंट करने का एश्योरेंस दिया। जबकि पाँच तारीख को जब हम और अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष और हमारे उपाध्यक्ष बशीर भाई और प्रमिला जी के साथ मिले थे, करीबन एक घंटे से भी ज़्यादा हमारे डिस्कस चली। पूरे कैम्बेल बे से लेकर साउथ अंडमान के हर एक पंचायत में उनका जाने का सपना है और उन्होंने विश्वास दिखाया। पहला ऐसा क्षेत्र मेरा कंस्टिट्यूंसी को चुना जो गुप्तापाड़ा और वंडूर आता है। मैं धन्यवाद देना चाहूँगा मेरे पूरे जिला परिषद सदस्य मेरे मुझे और परमिला जी अध्यक्षा जो मुझे वर्क एंड डेवलपमेंट के चेयरमैन बनाए, मेरे पर विश्वास दिखाया और इसके लिए तय दिल से आपके चैनल के माध्यम से पूरे द्वीपवासी मेरे जो समर्थक हैं उनको भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। और मैं ये आज आपके चैनल के माध्यम से विश्वास दिलाता हूँ कि जो गाँव वाले आज उनको जो रूप में देखे, करीबन पौने चार बजे 445 सिपीघाट जंक्शन से उन्होंने पूरे प्रशासन के साथ, पूरे काफिला के साथ, ऐसा लगा कि कोई बारात से भी ज़्यादा बड़ा काफिला देख के लोग चौंक गए। सुबह पाँच बजे Sipighat junction state highway seven को देखते हुए, जो 20 साल पहले जैसा था आज भी वैसे है, उसको डेवलप करने का उनका प्रयास और पूरे डिपार्टमेंट को डायरेक्शन दिया वहीं पे खड़े होकर। उसके बाद उन्होंने हमारे क्षेत्र में स्कूल्स के के भी स्कूल्स के लिए और उस क्षेत्र से काफ़ी नेशनल लेवल प्लेयर्स है एक स्टेडियम का, फुटबॉल स्टेडियम के लिए, ताकि उसमें मल्टीपर्पज़ हो जाए स्टेडियम बनाने का, उस लैंड का भी उन्होंने निरीक्षण किया और साथ ही साथ पंचायत को भी डेवलप करने का, उनको मार्केट, उस क्षेत्र का जंक्शन, ब्यूटिफिकेशन, पार्किंग, ऐसे बहुत सारे चीज़ जो स्कूल्स रहे, हम लोग जिस स्कूल में पढ़ के आज भी वही बिल्डिंग है, तो उनको भी उन्होंने बारीकी से देखा, उस स्कूल्स का डेवलपमेंट, मिडिल स्कूल मंगलूटान, फिर एक सेटलमेंट गांव है हमारे गांव में जो 49 में बसा था, उस गांव में भी उन्होंने पैदल गया और वहाँ के लोगों से मिले जो आज 70 साल से भी ज़्यादा हो गए, वहीं उनका जन्म हुआ आते साथ। वो गांव उनसे घर जाकर, घर पे चलते चलते घर पे घुस गए, उनसे पूछा यहाँ का हाल चाल कैसे है आप, सारे उनके दुख तकलीफ को समझा, बहुत खुश हुआ।
उनके घर जाके उनसे मिले।
और ऐसा एक सी जो अंडमान में मेरे ख्याल से पहली बार मुझे लगता है कि इतना माहौल जो बना था, विश्वास लोगों ने दिखाया और लोग इतना खुश हुए उनसे मिलकर। आगे जो भी काम होगा वो अलग बात है, लेकिन जो उन्होंने लोगों के बीच में जाकर मिलकर जो अपना इंटरेस्ट दिखाया, जो जिस तरह उन्होंने बोला था कि आज स्कूल को लेकर जितना उन्होंने सीरियस हुआ था हमारे गांव में, शायद ही ऐसे पहले कभी हमने नहीं देखा। और उन्होंने ये भी बोला कि यहाँ का टूरिज़्म, इस गांव को कभी भी हम देखते आए हैं बाईपास हो जाता था स्टेट हाईवे सिपीघाट गुप्तापाड़ा से बाईपास
अब ये भी कह रहे थे कि इस जगह पे, उस जगह पे जो है चीफ सेक्रेटरी सर पहले भी गए थे जब वो यहाँ पे पोस्टेड थे पहले, तो वैसे में उनका क्या कहना था उस जगह पे दोबारा जाने के बाद?
पोस्टेड थे। हाँ जी, दोबारा जाने से उनको लगा कि इस जंक्शन को मैंने पहले भी वैसे देखा और ख़राब हो गया, ऐसा नहीं है। उनको सारे चीज़ याद है उस क्षेत्र का बारे में, बहुत अच्छी तरीक़ा से उनको याद है, क्योंकि वो पहला गांव है जो बसा था यहाँ पे, और वही गांव जो है हमारा फोर्टी नाइन में फ़र्स्ट सेटलमेंट गांव था, तो उस गांव का उनके बारे में काफ़ी जानकारी है। और साथ ही साथ हमारे यहाँ पे टूरिज़्म के इश्यूज़ के ऊपर, डेवलपमेंट के ऊपर दो तीन प्रोजेक्ट उन्होंने आज साथ ही साथ वहीं पे ऑफिसर्स को डायरेक्शन दिए, जो मंजेरी ऐसा एक प्रोजेक्ट है जो सनसेट पॉइंट वहाँ से, और वाटर एक्टिविटीज़ के भी बारे में वहाँ फॉरेस्ट के साथ बैठकर इस बारे में क्या कर सकते हैं ताकि स्पोर्ट्स, वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ हो जाए। और सनसेट पॉइंट तो पहले से वहाँ से एलोटेड है, उसको बस कंस्ट्रक्शन करना है और डेवलप करके उसको देना है उस गांव को। मेरे ख्याल से अगर ये एक प्रोजेक्ट आ जाए, पूरा गुप्तापाड़ा पंचायत का रौनक ही बदल जाएगा, वहाँ का माहौल, वहाँ का अनएम्प्लॉयड को भी काफ़ी सारे रोजगार मिलेगा।
सर, इस आखिरी में ये भी पूछना चाहेंगे आपसे, जैसे कि हमेशा का एक शिकायत रहता है जनप्रतिनिधि को, जो भी चुनाव जीत के आते हैं, तो वैसे में उनका एक शिकायत रहता है कि प्रशासन उनके साथ देते नहीं है। तो आज ये जो पहल है, जो जनप्रतिनिधि को लेकर एक गांव में जाना और पब्लिक के बीच में जहाँ पे उन लोग जीते रहते हैं उस जगह पे खड़ा होके अगर एक ऑफिसर, एक मुख्य सचिव और बाकी सारे ऑफिसर्स वहाँ पे खड़ा होके कुछ बातें रख दें, तो गांव के लोग उसको लेकर क्या सोचते हैं?
गांव के लिए तो सपना देख रहा है, ऐसा उनको लग रहा था कि ये कभी मुमकिन ही नहीं है, ऐसा परिस्थिति, ऐसा एक माहौल कभी उन्होंने गांव में देखा ही नहीं। वो गांव करीबन सत्तर साल से ज़्यादा वो गांव बसा हुआ है, जो वहाँ के गांव काफ़ी पीआरआईज, काफ़ी लीडर्स वहाँ गए, ऐसा माहौल कभी नहीं बना। वो सोच रहे कि हकीकत में इतने सुबह सारे प्रशासन के सबसे बड़े से बड़े ऑफिसर उस गांव में घूम रहे हैं और लोग सो के उठ के देख रहे हैं ये क्या हो रहा है। कभी किसी को विश्वास नहीं है कि हम सपना तो नहीं देख रहे हैं। तो मुझे भी लग रहा था कि ये सच में आज हम सही मायने में अगर डेवलपमेंट का सोच रखे हैं तो ये जो आज उनका दौरा हुआ पूरे प्रशासन के साथ, ये सच में ये विश्वास दिखाता है कि हाँ ज़रूर उनका भी सपना सपना है कि परिवर्तन होगा, और ये मुझे पूरा विश्वास है कि परिवर्तन ज़रूर होगा।
आखिरी में आपको क्या कहना चाहेंगे?
मैं इतना ही बोलना चाहूँगा कि मैं पूरे प्रशासन को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने जो पहल उठाए और ख़ास करके चीफ सेक्रेटरी सर, जो उन्होंने हमारे अध्यक्ष अध्यक्ष जी और मेरे अनुरोध पर जो क्षेत्र का उन्होंने दौरा किया और जो सरप्राइज विजिट सारे जगह पे पटवार खाना में गए, खुद बाथरूम घुस के देखे, ऐसा एक ग्राउंड लेवल तक उतर के लोगों को समझना, ऐसा एक एक परिचय पहली बार इस द्वीपों में हमने देखा। और मुझे पूरा विश्वास है आगे भी ऐसे ही उन्होंने कैम्बेल बे से लेकर हट बे सारे पंचायतें में जाने का भरोसा दिखाया और साथ में हम ये समझते हैं उस गांव के जितने भी बुजुर्ग डायरेक्ट उन्होंने नंबर दिया, वहाँ फिशरमैन को डायरेक्ट नंबर दिया, बोला मुझे डायरेक्ट फ़ोन करना आप। ऐसा आपने शायद ही कभी सोच सुने होंगे। उन्होंने Chief Secretary साहब डायरेक्ट नंबर दे रहा है एक फिशरमैन को कि आप मुझे डायरेक्ट फ़ोन करना अगर एक काम नहीं हुआ। ऐसा आप समझ सकते हैं कि उनका सोच कितना बड़ा है। बाकी हाँ देखते हैं आगे प्रशासन के साथ कैसे डेवलप और भी कर सकते हैं। मेरा तो इच्छा रहेगा कि मेरा सारे प्रोजेक्ट वहाँ पे हो जाए, ये मेरा उम्मीद रहेगा।
ये थे प्रकाश अधिकारी जी जिनसे हमने बात की और साथ ही साथ अध्यक्षा मैडम भी थी जिनसे ये बात आज हमने बात की कि जो Chief Secretary सर का दौरा था गुप्तापाड़ा में, उनका जो विजिट था उसको लेकर हमने इनसे जानकारी ली और वहाँ पे क्या कौन से कौन से प्रोजेक्ट आने वाले हैं और वहाँ पे क्या क्या बातें हुई उनसे जानने की कोशिश की। धन्यवाद।
Andaman से जुड़ी सभी छोटी बड़ी खबरें देखने के लिए हमारे अपने NEWS AAP TAK यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें। हमारा अपना NEWS AAP TAK, AbSachDekhegaAndaman।